आज के इस वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं कि हाइड्रोलिक पुलर के बारे में जैसा कि आप यहाँ पर यह जो हाइड्रोलिक पुलर जैक आप लोग देख रहे हैं तो आज के इस वीडियो हम लोग complete जानकारी इस hydraulic के बारे में देने वाले हैं किस तरह से यह काम करता है और क्या क्या काम इसकी मदस्याप कर सकते हैं तो बने रहे हैं वीडियो में लाश्ट तक और चैनल पर अगर आप पहली वार आए हैं तो चैनल को subscribe जरूर कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी और भी जो वीडियो हैं उनका नोटे पर किसन सबसे पहले आपको मिलता रहे तो चली वीडियो में सबसे पहले हम बताते हैं इसकी जो जेक की क्वाइल्टी है वो क्वाइल्टी देखी इसका जेक की जो कमपनी हमारी लियो कमपनी का इसमें जेक लगा हुआ है और इसकी лोड कैपसिटी जो हैं हमारी बो 10,000 केजी की रहने वाली है इस पर साफ साफ मेंशन किया गया 10,000 केजी और कंपनी का नाम भी साफ साफ इस पर लिखा हुआ है तो इसी के बारे हम हम कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाले हैं तो देखी इस से आप फराटा फैन हो गया या भी सकते हैं दोनों काम यह बहुत ही आसानी से कर देगा तो देखिए आप फिलाल मेरे पास यह कूलर किट का एक रोटर है जिसमें साफ्ट लगा हुआ है तो पहले हम इसे निकाल कर दिखाते हैं उसके बाद इसे रिमूब करके दिखाएंगे आपको कि किस तरह से यह निकाल देते हैं और देखिए अगर आप जैक को ऑपरेट करने से पहले चलाने से पहले यह जो हमारा प्रेसर रिलीज का पॉइंट है इसे टाइट करना होता है तब ही हमारा जैक पर तरीके से काम करेगा अभी हमारा यह टाइट है इस तरह से हमने टाइट कर रखा आब इसे हम कर चुका है तब तक आप चैनल को सब्स्राइब कर सकते हैं अगर चैनल पर पहली वार आए हैं तो अगर पहले से कर रखा है तो बहुत-बहुत धन्यवाद आपका तो देखी साफ्ट हमारा निकल चुका है कितनी आसानी से हमारा साफ्ट को इसने निकाल दिया देखी साफ्ट ह हमारा तीस सेकंड से भी कम समय में साफ्ट हमारा निकल चुका है कूलर किट की रोटर से रोटर हमारा अलग हो गया और साफ्ट हमारा अलग है तो इसने इसे बहुत ही आसानी से निकाल दिया इसी तरह से आप सेलिंग फैन हो गया या एक्जेस्ट फैन हो गया या फर्राटा पनाएए मोर्व फेन होगा हैं या मदानी मोटर हो गया किसी थासफ्ट आप इससे सांज कर सकते हैं नयाभी लगा सकते हैं पुराना निकाल के yap iso बहुती आसानी से लगा सकते हैं अब इसी साफ्ट को हम इसे दुबारा लगा कर इसमें दिखाते हैं कि किस तरह से यह लगाता है अभी तो आपने देख लिया कि इसने निकाल तो बहुत आसानी से दिया और लगाने में कितना टायम लगता है अब इस प्रेसर को हम कर देते है इससे release ताकि हमारा jack ऊपर की तरफ चला जाए देखिए जैक हमारा ऊपर की तरफ चला गया अब इसे हम दोबारा से tight कर देते हैं ताकि हमारा jack proper रूप से काम कर रही है अब इसे हम पहले हाथ से इसे फसाना होगा आपको इस तरह से पहले आपको हाथ से फसाना है यह हमारा हाथ से फसा दिया अब यहाँ पर इस तरह से इसे रखना है इसके center में आपको रखना है ताकि हमारा jack proper तरीके से pressure लग पाए अब इसे फिर करते हैं इस तरह से नीचे की तरफ handle को चलाते हैं और jack हमारा नीचे की तरफ हो जाने लगा अब देखी साफ्ट पर हमारा pressure डलना शुरू हो गया है और साफ्ट हमारा rotor में फसना शुरू हो गया है जहां पर आपको accurate लगे अपना साफ्ट वहीं पर आप इसे रोक सकते हैं और रोकने के बाद आपको इस handle को निकाल देना है यहां से चाहें यह ऐसे pressure को आप हाथ से भी release कर सकते हैं इस तरह से हाथ से pressure हमारा release हो गया अब देखिए यह हमारा साफ्ट इसमें एकदम accurate जगह लग चुका है तो इस तरह से आप इसे साफ्ट भी किसी तरह का change कर सकते हैं bearing भी निकाल सकते हैं तो सभी तरह के काम इससे हमारे hydraulic jack से बहुत ही आसानी से हो जाएंगे तो अगर आपके लिए इसके बारे में कोई जानकारी चाहिए यह आपको यह order पर मंगवाना है खरीदन हैं से तो स्क्रीन पर एक नंबर आपको दिखिरा होगा बहां से संपर्क करके आप इसकी जानकारी ले सकते हैं प्राइज के बारे में जानकारी ले सकते हैं कहां पर आपको मंगाना है उसके बारे में भी आप complete जानकारी उस नंबर से ले सकते हैं और आप order भी कर सकते हैं तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहिद